So hello everyone, this is Saurabh Nashit, आप सबका मेरे चैनल पे स्वागत है। एंड आज है फ्राइडे और एकदम कड़ाके की धूप निकली हुई है 2-3 दिनों से। तो सोचा एक छोटे राइड पे जाके, छोटा मतलब थोड़ा लंबा है ये वाला, 70 किलोमीटर है मेरे घर से। तो अभी सुबह के 7:30 बज रहे हैं और ट्रैफिक बिल्कुल भी नहीं है। लास्ट टाइम मैं 8 बजे निकला था ये रास्ते से तो बहुत ट्रैफिक था, लेकिन अभी 7:30 बजे निकला हूँ तो ट्रैफिक बिल्कुल भी देखने नहीं मिल रहा है मेरे को। तो 1.5 घंटा बता रहा था गूगल पे, लेकिन हम मुझे लगता है 70 किलोमीटर एक घंटे में कवर कर लेंगे, क्योंकि 80 का कांस्टेंट स्पीड है। और दूसरा ये है कि कैसा है आप सबका हालचाल। पबजी बैन हो चुका है और पबजी बैन हुआ तो लोग ऐसे रो रहे हैं जैसे कि ज़मीन जायदाद छीन ली उन लोग से। मतलब क्या है इतना पबजी में, मतलब टाइम वेस्ट ही था। अच्छा हुआ बैन हो गया, मतलब ठीक है, हम लोग ऑफिस के टाइम पे मैं खेलता था और जब भी फ्री टाइम में खेलते थे तभी, लेकिन एक बार खेलने बैठे तो 2-3 घंटा कहाँ निकल जाता है कुछ पता ही नहीं चलता। और उससे अच्छा तो ऐसा लगता था फिर कि मूवी देख लिया होता या कोई सीरीज़ देख लिया होता। और बड़े लोग खेलते वो अलग बात है, उन लोग के पास काम धंधा सब कुछ रहता है, फ्री टाइम में खेलते हैं। लेकिन छोटे छोटे बच्चे भी पबजी के पीछे इतना एडिक्ट हो गए थे ना कि पढ़ाई लिखाई छोड़ के पूरा दिन पबजी पबजी पबजी। और बीच में एक ऐसा न्यूज़ आ रहा था, याद है ना, पबजी खेलने से घर वालों ने मना किया तो सुसाइड कर लेते थे छोटे छोटे बच्चे।
अबे पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, IAS बनो और देश को संभालो, लेकिन नहीं।
तो अच्छा हुआ बैन हो गया। पर ये लॉकडाउन में मतलब ये कोरोना है तब तक बैन नहीं करना चाहिए था, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि बहुत लोगों का रोज़ी रोटी चलता है उस पर, वो सब गेमर्स वेमर्स लोग का। बाकी टाइम भी बहुत जनों का निकल जाता था घर पे पबजी खेलते खेलते। अभी कैसे टाइम निकालेंगे पता नहीं, रसोड़े में कौन था वो ढूंढ के निकालेंगे। ठीक है, अभी क्या ही कर सकते हैं। आप लोग बताओ कमेंट करके, अच्छा किया बैन करके कि नहीं, ये बताओ। और हम 5 मिनट में ये वसे क्रीक का जो ब्रिज है वहाँ पे पहुँच चुके हैं, वरना यहाँ पे पहुँचते पहुँचते 15-20 मिनट निकल जाते हैं। और देख सकते हो सामने बहुत ही मस्त नज़ारे दिख रहे हैं, पहाड़ पे मस्त फॉग आया हुआ है, देखो सनराइज हो रहा है वहाँ पे, धुआं धुआं कर दिया।
ये इतने सारे ट्रक आ जाते हैं ना तो ट्रैफिक होता ही है। इनको दिया हुआ है लेफ्ट में चलने का, लेकिन फिर भी ये लोग पूरा रास्ता कवर कर लेते ट्रक वाले, इतना सामान भर के, पता है नहीं चलने वाली है। काहे ऐसा करने का, काहे? एकदम अभी तो यहाँ पे पूरा जंगल ही जंगल है, तो ठंडी ठंडी हवा आ रही है मस्त। और भैया बाइक राइडिंग है ना एक नशा है, मतलब सच में। मतलब ये जो एक्सीलेटर है ना वो ऐसा घूमता है ना तो नस नस में खून दौड़ने लगता है, दिमाग फट जाता है। ये वो लोग ही समझ पाएंगे जो लोग राइडिंग करते हैं, बाकी जो लोग नहीं करते उनको समझ में नहीं आएगा। ओहो हो हो, क्या माहौल बनाया हुआ है इधर, कुदरत का करिश्मा। मेरा दिल कहीं दूर पहाड़ों में खो गया, मेरा दिल कहीं दूर पहाड़ों में खो गया। तो घर से निकले हम लोग को 1 घंटा हो चुका है एंड हमने 50 किलोमीटर 1 घंटे में कवर किया, अच्छा स्पीड है। और अभी 20 किलोमीटर बाकी है, उसके लिए आधा घंटा बता रहा है। तो बस आगे से अभी हम लोग को सफाले रोड के लिए लेफ़्ट लेना है और हमारा डेस्टिनेशन आधे घंटे में हम पहुंच जाएंगे। रोड तो एकदम मस्त है, चलाने को भी मज़ा आ रहा है, ज़्यादा ट्रैफिक वाफिक है नहीं। ओ एकदम ये सफाले रोड पे आ चुके हैं हम लोग। सफाले रोड पहले भी आया हूँ मैं सिंचन लेक जाने के लिए। सिंचन लेक जाना है तो यही रास्ते से जा सकते हैं। और ये बहुत ब्यूटीफुल रोड है, तो पूरा एकदम अलग ही फीलिंग देता है ये। यहाँ पे आ गए ना तो ये देखो झाड़ झाड़ रास्ते पे और मक्खन रोड है एकदम।
अभी 1 किलोमीटर बाकी और पूरा ऑफ रोडिंग आ चुका है यहाँ पे। मुझे लगता नहीं वहाँ पे हमको कोई मिलेगा, कि ऐसे रास्ते से कोई जाता नहीं है। हमारे जैसे एक्सप्लोरर रहते हैं ना, वही जाते हैं। ओह, रिक्शा खड़ी है, गाँव वाला रहेगा कोई। टायर वायर पंचर ना हो जाए बस, यहाँ पे लोचा हो जाएगा। Karwale dam.
So guys अभी बज रहे 9 और फाइनली हम लोग यहाँ पे पहुँच चुके थे। 1.5 घंटा लगा मुझे यहाँ पे पहुँचने के लिए, बीच में मैं 15-20 मिनट टाइम पास भी किया था शूट वूट करने के लिए। तो यह है karwale dam, डैम दिख रहा होगा यहाँ पे, कोई है नहीं अभी फ़िलहाल, मैं अकेला ही हूँ। और वीकडे है ऊपर से, तो वीकडे पे कोई आता नहीं है। ऊपर से ये अननोन प्लेस है, किसी को ज़्यादा लोगों को पता नहीं यहाँ पे, सिर्फ 2-3 गाँव वाले लोग ही हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे रास्ता बंद किया हुआ है, बाइक तो आगे लेके नहीं जा सकते, हम चल के जाएंगे और देखेंगे वहाँ पे क्या नज़ारा है, क्योंकि पूरा माउंटेन्स, छोटे छोटे माउंटेन से घेरा हुआ है ये, और बीच में डैम है। और बिस्किट लाया हूँ मैं कुत्तों के लिए, पहले वो उनको खिला देता हूँ, बेचारे एकदम सुकड़े सुकड़े यहाँ पे। ये तो यहाँ पे सोया हुआ है, वो एकदम डरा हुआ है, उसको उसके पास जाऊँगा तो उठ जाएगा, सोया हुआ है तो सोने देता हूँ। यहाँ पे एक दूसरे है कुत्ती, उसको एक बिस्किट डाल देता हूँ। एकदम डरे हुए आते ही नहीं नज़दीक, डाल के चले जाओगे ना तो खाने आएंगे। और भैया यहाँ पे कचरा करना नहीं है, ये हम जेब में ही डाल रहे हैं, आप लोग भी आओगे तो जेब में ही डालना है। ये देखो इसको भी बहुत भूख लगी हुई है, सोया हुआ था, बिस्किट देख के आ गया। इसके पास जाओगे तो ये डरा हुआ है एकदम, नहीं आ रहा है नज़दीक, इसको खाने देता है। तेरा खाना, तेरा खा तो क्यों खा रही है? कुत्ते लोग लालची बहुत रहते हैं, लालची बहुत रहते हैं, खुद का खाना छोड़ के इसका खाना खाने आ रही है।
तो यहाँ पे बोर्ड मारा हुआ है डेंजर, क्या है, सदर ठिकाणी मद्यपान करणे व पाण्यात पोहण्यास सख्त मनाई आहे, येथे बुडून मृत्यू होण्याची शक्यता आहे। ठीक है, तो यहाँ पे पानी में जाके नहाने की अनुमति नहीं है और दूसरा दारू वारू पीना नहीं है यहाँ पे, क्योंकि सीन ऑलरेडी इतना मस्त सेट है यहाँ पे, तो बाकी कुछ भी सीन सेट करने का नहीं यहाँ पे आके, समझ रहे हो। पे नीचे खेत है, गांव वाले सब खेत में काम कर रहे हैं। ये रास्ता जहाँ पे एंड होता है वहाँ पे जाके देखते हैं क्या नज़ारा है, एकदम शांति है। मतलब मैं आपको एक सीन बताता हूँ, मतलब मैं जब घूमना चालू किया ना तो मैं घर पे बोलता था कि अरे मेरे को साउथ जाना है, नॉर्थ जाना है, यहाँ पे मुंबई के आजू बाजू में कोई भी जगह नहीं है घूमने के लिए, ये वो। तो मेरी मम्मी ने डायलॉग मारा कि ढूंढने से तो लोगों को भगवान भी मिल जाता है, तो तेरे को क्या ऐसे घूमने के लिए अच्छी अच्छी जगह नहीं मिलेगी क्या मुंबई के आजू बाजू में, थोड़ा ढूंढ मिलेगी। तो फिर मैंने गूगल मैप्स पे ढूंढना चालू किया और ऐसे ही छोटे छोटे लेक्स दिखते हैं वो मैंने एक्सप्लोर करना चालू किए। तो आज हम यहाँ पे आए हैं, बहुत बड़ा लेक है, इतना भी छोटा नहीं है, बड़ा लेक है ये और ब्यूटीफुल है एकदम। यहाँ से इधर तो तांदुलवाड़ी फोर्ट का ट्रैक भी है इसके बाजू में, 4-5 किलोमीटर के उसमें रेंज में। तो लेक बहुत ही बड़ा है। थोड़ा नसीब हमारा ख़राब है कि मुझे चाहिए था कि बारिश ना हो आज, लेकिन इतनी भी धूप नहीं चाहिए थी, थोड़े बादल होने चाहिए थे, बहुत धूप है। तो धूप के वजह से ये हुलिया बना के घूम रहा हूँ मैं, वरना 5 महीने घर पे बैठ के जो थोड़ा बहुत गोरा हुआ हूँ फिर से काला हो जाऊँगा टेंट से। एकदम शांति है, कोई नहीं यहाँ पे, पीसफुल। तो यहाँ पे मस्त वाटरफॉल हो रहा है। तो monsoon के टाइम ज़्यादा फ्लो रहता है वाटरफॉल का, अभी वैसा बारिश 2-4 दिनों से बंद हो गई है तो इतना फ्लो नहीं है, लेकिन है, मज़ा आ रहा है यहाँ पे बैठ के। तो ऐसे सब जगह पे कैसा आप जब आप आते हो ना तो आपके दिमाग के अंदर जितनी भी टेंशन है या फिर जो भी बातें जो घूम रही है, वो यहाँ पे आके आप सुकून से बैठोगे ना तो आपका माइंड भी एकदम काम हो जाएगा, समझ रहे हो। तो कब टाइम निकल जाएगा यहाँ पे पता नहीं चलेगा। तो आप अपने अकेले भी आ सकते हो, अपने दोस्तों के साथ आ सकते हो, किसी के साथ भी आ सकते हो। यहाँ पे आओ, बैठो, आराम करो, मस्त अपने माइंड को थोड़ा शांत करो और खा पी के घर पे चले जाओ। और जो भी साथ में प्लास्टिक लेके आए वो भी साथ में लेके जाओ, यहाँ पे कचरा मत करना कोई भी, ठीक है। ये वाटर पंप टावर है एंड पूरे लेक के एरिया में सिर्फ यहाँ पे ही थोड़ा सा छाव है क्योंकि सन वो साइड है और इसका छाव यहाँ पे आ रहा है। तभी यहाँ पे थोड़ी देर बैठेंगे और नाश्ता पानी करेंगे। और यहाँ पे देखो फिल्टर होके पूरा पानी ये पाइप से जाता है गांव में, समझ रहे हो। आह, मज़ा आ गया। केला भी गर्म हो गया है अभी, गरम गरम केला खाना पड़ेगा। सादा जीवन उच्च विचार, ऐसा सब खाने का, फेंक भी दिया तो भी कुछ प्रॉब्लम नहीं, झाड़ उग जाएगा 1-2 साल के बाद, क्या पता। नेचर को ख़राब तो नहीं करेगा एटलीस्ट। केला खा के हो गया, अभी इसको झाड़ियों में फेंक दूंगा तो क्या मक्खी मच्छर या वो चींटी वीटी वो लोग को खाना मिल जाएगा इससे, समझ रहे हो। दो काम हो गया, एक तीर से दो निशान, अपना पेट भी भर गया, उन लोग का भी पेट भर जाएगा, प्रकृति का भी पेट भर जाएगा। चलो फिर अभी यहाँ पे हमारे 2 घंटे समाप्त हो गए और बहुत मज़ा आया, मतलब पीसफुल एकदम, कोई है नहीं यहाँ पे। तो अभी आप लोग को आना है तो आप लोग मैप पे डाल दो karwale dam, और अर्ली मॉर्निंग आना क्योंकि धूप बढ़ गई तो मज़ा नहीं आएगा, या तो फिर शाम को आना तो सनसेट के टाइम थोड़ा ठंडा रहता है माहौल। अभी मुझे लगा था थोड़े बादल रहेंगे लेकिन बादल नहीं थे, उसके वजह से बहुत गर्मी लग रही है। तो अभी मैं निकलता हूँ और लंच टाइम तक घर पे पहुँच के मस्त खाना पीना खा के सो जाऊँगा। तो अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना एंड ऐसी वीडियोस देखने तो सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन दबा दो ताकि आप मेरे एक भी वीडियो को मिस ना करो। एंड मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए खाओ पियो घूमो और ऐश करो, लेकिन कचरा मत करो। Tata bye bye.